नमस्कार, आप देख रहे हैं Jantantra tv, मैं हूं सुरेंद्र ढाका। खास मुलाकात में आज हमारे साथ होंगे उत्तराखंड के राज्यसभा सांसद Naresh Bansal जी। Naresh Bansal जी परिचय बहुत और राजनीतिक जो अनुभव है बहुत लंबा है। आठ वर्ष की उम्र में वो संघ में, संघ परिवार में ज्वाइन कर लिया था। Naresh Bansal जी, ये बताइए कैसे राजनीति से जुड़ा हुआ आप? छोटे उम्र से, आठ साल की, महज आठ साल की उम्र से ही आप राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से जुड़े।
सबसे पहले तो आपके सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। बचपन में किसी विचार से प्रभावित होकर नहीं, केवल खेलने कूदने के लिए मैं संघ की शाखा में गया, लेकिन वहाँ का अनुशासन, आत्मीयता और फिर धीरे धीरे उस विचार का जो प्रभाव पड़ता गया, उसके कारण मैं संघ का नियमित स्वयंसेवक बना। उसके बाद मैं संघ का दायित्ववान स्वयंसेवक बना। संघ के लगभग काफ़ी दायित्वों का मैंने निर्वहन करा। वो गटनायक, गण शिक्षक, मुख्य शिक्षक, कार्यवाह, बौद्धिक प्रमुख, प्रचार प्रसार प्रमुख, संपर्क प्रमुख, इस प्रकार के सभी दायित्वों का जो दैनिक शाखा से संबंधित है मैंने निर्वहन किया।
देखिए, 1977 में आप इमरजेंसी में भी आपने बहुत काम किया, क्या क्या अनुभव था उस समय का?
जब इंदिरा गांधी जी ने इमरजेंसी लगा दी तो उस समय पता नहीं था क्या होगा। मैं एमकॉम प्रीवियस का छात्र था, मेरा एमकॉम भी छूटा इमरजेंसी के कारण से। मुझे आज भी याद है कि उस समय आज के प्रचार के साधन नहीं थे, तो हाथ वाली जो साइक्लोस्टाइल थी उस पर हम भूमिगत साहित्य साइक्लोस्टाइल किया करते थे, वो भी कहीं ना कहीं छुपा कर रखते थे, फिर उसको वितरित करते थे। मुझे याद है इंदिरा गांधी के जी के जन्मदिन पर भूमिगत आंदोलन में यह तय हुआ कि पूरे देश भर में इमरजेंसी के खिलाफ वॉल राइटिंग होगी। पुलिस पूरी तरह से सन्नत थी कि कोई वॉल राइटिंग नहीं होने दी जाएगी। और देहरादून महानगर में उस दिन हम आठ विद्यार्थियों ने तय किया कि हम वॉल राइटिंग करेंगे या गिरफ्तार होंगे तो होंगे। तो एक स्थान पर, नाम लेना उचित नहीं है, एक अपने बहुत बहुत श्रेष्ठ कार्यकर्ता, वो भी बाद में राज्यसभा में भी गए, उनके निवास पर हम आठ लोग सोए रात को, और देखने के वो चूंकि उनका निवास पलटन बाजार के पास था, और हमने पूरे शहर को चार भागों में बांटा। दो दो लोगों की टीम थी, एक के हाथ में गेरू, एक के हाथ में ब्रुश। तो इस प्रकार से देखा, बारह बजे गए, दो बजे गए, पुलिस घूम रही थी, कोई वो नहीं था। लेकिन दोबारा हम लगभग चार बजे गए, निकले, तो हमने देखा पुलिस ये मानकर वापस चली गई थी कि अब कोई वॉल राइटिंग नहीं होगी। और चार बजे से लेकर साढ़े पाँच बजे तक पूरा शहर इमरजेंसी के खिलाफ नारों से छप गया था। पूरी टीम में से कहीं कोई गिरफ्तार नहीं हुआ। आठ के आठ लोग वहाँ से निकले। शहर के एक टीम राजपुर रोड की तरफ गई, एक टीम डीएवी कॉलेज की तरफ, एक तिलक रोड की तरफ, इस तरह से पूरे शहर में। और साढ़े पाँच बजे तक सारा वॉल राइटिंग करके सब अपने अपने घर पर जाकर सो गए। उसके बाद अनेक घटनाएं इस प्रकार की हैं जिनको स्मरण किया जा सकता है।
2012 में भी आपने राज्यसभा के लिए नामांकन किया था, वो वापस लिया, फिर अचानक से और लोगों के नाम चल रहे थे, अप्रत्याशी रूप से आपका नाम सामने आ गया और आप आज राज्यसभा सांसद हैं।
इसके लिए तो मैं अपने पार्टी के वरिष्ठ नेतृत्व का आभार व्यक्त करता हूं। 2012 में भी मैंने केंद्रीय नेतृत्व के कहने पर नामांकन किया था और उन्हीं के आदेश पर फिर मैंने वापस लिया था। हम तो कार्यकर्ता हैं, जो आदेश होता है उसका पालन करते हैं। इस बार मुझे केंद्र का आदेश मिला, मैंने नामांकन किया, पर इस बार मुझे वापस लेने का आदेश नहीं मिला, तो मैं आज आपके सामने राज्यसभा में हूँ।
2019 में आप प्रदेश के कार्यकारी अध्यक्ष भी थे, वो अनुभव कैसा था, क्योंकि उस समय चुनाव भी था।
चुनाव के लिए चूंकि हमारे जो प्रदेश अध्यक्ष जी थे वो स्वयं चुनाव लड़ रहे थे नैनीताल से, तो केंद्रीय नेतृत्व ने मुझे लगता है महसूस किया कि कोई एक व्यक्ति तात्कालिक निर्णय लेने के लिए हो, और मैं उनका आभारी हूं कि उन्होंने मुझ में विश्वास व्यक्त किया। मैंने अपनी भूमिका का निर्वहन किया।
आप स्किल डेवलपमेंट की जो कमेटी है आप उसमें भी हैं।
स्किल डेवलपमेंट की मैं कंसल्टेटिव कमेटी में हूं, लेकिन अभी जब से नामांकन हुआ है उसकी कोई बैठक अभी हुई नहीं है, तो उसमें किस प्रकार का सब काम होगा ये जब बैठक वगैरह होगी सामने आएगा।
2022 का रण तैयार है, कैसे देखते हैं?
आप सब जानते हैं जो कुछ है, 2022 में पांच राज्यों में चुनाव होने वाले हैं। अभी एक सर्वे भी आया है, उस सर्वे ने चार राज्यों में भारतीय जनता पार्टी रिपीट कर रही है, ये दिया है और अच्छे बहुमत से कर रही है। वोट परसेंटेज पहले से बढ़ा है, घटा नहीं है।
तो ये हमारी सरकारों के अच्छे काम करने का एक परिणाम है। लेकिन रण तो रण होता है। भारतीय जनता पार्टी पूरी रणनीति बना करके, आपने देखा होगा कि जितना एक्टिव भारतीय जनता पार्टी का संगठन है, आज पूरे सत्तर की सत्तर विधानसभाओं में हमारे पूर्णकालिक कार्यकर्ता काम कर रहे हैं, जो बूथ लेवल पर बूथ को मजबूत करने का काम कर रहे हैं। हमारी बूथ तक की समितियां बन गई हैं, उनका वेरिफिकेशन हो गया है, पन्ना प्रमुख बनाने की ओर हम आगे बढ़ रहे हैं। विधानसभाओं के दौरे हो रहे हैं। मैं भी अभी छह विधानसभाओं में कुमाऊं की जाने वाला हूं एक दो दिन में। हमारे प्रदेश के प्रभारी श्री दुष्यंत गौतम जी, सह प्रभारी बहन रेखा वर्मा जी और प्रदेश अध्यक्ष जी, मुख्यमंत्री, सब नेता पाँच पाँच छः छः विधानसभा में पूरे फीडबैक के लिए जा रहे हैं। तो संगठनात्मक दृष्टि से पार्टी मजबूत भी है और एक्टिव भी है। बाकी कोई दल कहीं एक्टिव नहीं दिखाई देता, बाकी दलों में अभी भी सिर्फ फुटबॉल और चीज़ें चल रही हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी सुसंगठित होकर के एक्टिव रूप से 2022 के लिए रण में है। और मैं विश्वासपूर्वक कह सकता हूं कि भारतीय जनता पार्टी को 2017 से भी अधिक वोट भी और सीटें भी ये प्राप्त होंगी।
एक और बड़ा सवाल है, 2022 में जाना है चुनाव में और किसान आंदोलित हैं, किसान अपनी मांगों को लेकर पिछले नौ महीने से डटे हैं और जो तराई का इलाका है, पहाड़ी इलाके को अगर छोड़ भी दें, जो तराई का इलाका है वो किसान बहुल है, पहाड़ी इलाकों में भी किसान है, तो किसानों में एक नाराजगी है, उसे कैसे दूर किया जाएगा? जबकि आपका जो एक किसान संघ है वो भी कह चुका है कि एमएसपी लागू करे सरकार, एमएसपी को कानूनी अमली जामा पहना दे।
देखिए, किसानों की जहां तक बात है, जितना किसानों के लिए नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने किया है उतना पहले किसी ने नहीं किया। अब मैं गिनाता हूं आपको। Congress के समय में किसानों पर 12 परसेंट का ब्याज पड़ता था। अटल जी की जब सरकार आई, श्री राजनाथ सिंह जी कृषि मंत्री थे, उन्होंने घटा करके उसको 6 परसेंट पर लाए। उसको जमीन गिरवी रखनी पड़ती थी। उन्हीं की सरकार में हमने किसान क्रेडिट कार्ड जारी किया, जिसमें तीन लाख रुपए तक के लोन पर उसको कोई जमीन गिरवी नहीं रखनी पड़ती, सुविधा दी। मोदी जी की सरकार आई, हमने सॉइल हेल्थ कार्ड बनाए। हमने जिस यूरिया की ब्लैक मार्केटिंग होती थी, जिसके कारण लाठीचार्ज होते थे, उसको रोकने में हम सफल हुए। हमने खाद को नीम कोटेड किया। नीम कोटेड करने से किसान की लागत भी घटी और उसकी जमीन की उर्वरता बढ़ करके उसकी उपज भी बढ़ी। उसके आंकड़े हैं पूरे। उसकी लागत 10 परसेंट घटी है, उपज उसकी 6 परसेंट बढ़ी है। तो इस प्रकार से सॉइल हेल्थ कार्ड से उसको पता लगा है कि उसकी जमीन में कितनी ताकत है, किस तरह का रसायन डालना है, तो उसकी लागत उससे भी घटी है। फिर एमएसपी हमने बराबर बढ़ाए हैं। अभी कल ही एमएसपी तेईस जिनसों के घोषित हुए हैं। अनेक चीजें ऐसी हैं जिसमें दुगना उसको जो हमने कहा था दुगनी आय करने का, उसकी लागत मूल्य से दुगना मिल रहा है। चालीस रुपए से लेकर के चार सौ रुपए तक एमएसपी बढ़ाया है।
और तीन कानून जो लाए हैं ये किसान के हित में है, लेकिन कुछ लोग किसानों को गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं, वो किसानों के नाम पर अपना राजनीतिक एजेंडा पूरा कर रहे हैं। किसान उसको समझ रहा है, क्योंकि किसान के एक बार केवल Congress ने साठ हजार करोड़ रुपया कृषि ऋण माफ किया था, उसमें भी किसी का हुआ था, किसी का नहीं हुआ था। मोदी जी की सरकार पिछले दो साल के अंदर डेढ़ लाख करोड़ रुपया किसानों के खाते में सीधा भेजी।
ये सब चीज़ें ठीक हैं, लेकिन जो आरएसएस की एक विंग है किसान संघ, किसान संघ के बड़े नेता हैं बद्री नारायण जी, वो कह रहे हैं कि, कि हम सब चीज़ों पर सहमत हैं, कानूनों की हम बात नहीं कर रहे, सरकार पहले मिनिमम सपोर्ट प्राइस पर फैसला ले और इसे कानूनी जामा पहनाए।
सरकार ने कहा है, देखिए सरकार जो कह रही है, कभी वहां से डाइवर्ट हो तो आंदोलन करने का अधिकार है। सरकार ने कहा कि एमएसपी बंद नहीं होगा और एमएसपी उसके बाद रबी का और खरीफ का दोनों सरकार घोषित कर चुकी है। एमएसपी बंद नहीं होगा, मंडियां बंद नहीं होंगी। मेरे को ये समझ में नहीं आ रहा है, कहा जा रहा है कि मंडियों का वो होगा, नए कानून में नई मंडियां बनेंगी, किसान को एक मौका मिलेगा कि उसको यहां पे ज्यादा मिले तो यहां दे दे, दूसरी जगह मिले तो दूसरी जगह दे दे। अब आप कहेंगे इतने देश भर के अंदर फ्लाईओवर बन रहे हैं, फ्लाईओवर और बाईपास बनने से यात्रा कम हुई है कि नहीं हुई है? हम दिल्ली पहले जाते थे सात घंटे लगते थे, अब मैं साढ़े तीन घंटे में दिल्ली से आ जाता हूं। किस कारण हुआ? क्योंकि विकल्प मिल गया, वही किसानों को विकल्प मिला है, लेकिन पुरानी बंद नहीं की है। कुछ लोग ये कह रहे हैं अगर तुमको वो अच्छा लगता है तो उसको अपनाओ भाई, लेकिन जिनको उसमें फायदा उसको तो अपनाने दो। लेकिन एक हठधर्मिता उनको बताई जा रही है। कानून में क्या खामी है ये कोई बता नहीं रहा जो आंदोलन कर रहे हैं। पार्लियामेंट मैंने देखा राज्यसभा में, राज्यसभा चलने नहीं दी गई। किसानों का एजेंडा नहीं है यह कि प्रधानमंत्री को अपने मंत्रियों का परिचय भी कराने नहीं दिया जा रहा है। बहस से भाग रहे हैं, बहस नहीं कर रहे हैं, बाहर मीडिया में आकर के बोल रहे हैं। भाई चर्चा करो, पार्लियामेंट इसीलिए है। कानून में कोई कमी है तो बताओ, संशोधन होगा। अनेक बार संशोधन हुए हैं, कोई कमी किसी ने बताई हो तो बताओ एक भी। जो कह रहे हैं कृषि कानून में पंजाब के अंदर सबसे ज्यादा चल रहा है, पंजाब के किसान का पहली बार सबसे ज्यादा धान खरीदा गया, सबसे ज्यादा गेहूं खरीदा गया, सीधा उसके खाते में गया, तो किसान तो वहां लगा है। फिर दूसरी बात, जिस पंजाब को बात कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग की बात हो रही है, जमीन छिन जाएगी किसान की, कहीं उसमें एक लाइन बता दो, एक सेक्शन बता दो जिसमें छिन जाएगी। किसान को तो बड़ा मौका दिया गया है कि वो कभी भी उसमें से बाहर हो सकता है जब उसको लगे कि मुझे नुकसान हो रहा है, और उसको कोई पेनल्टी नहीं पड़ेगी। केवल जो उसने एडवांस लिया वो तो वापस करना पड़ेगा। पंजाब के कानून में तो उसको पांच लाख रुपए जुर्माना और सजा का प्रावधान है। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग वहां पहले से लागू है, उस पर ही आंदोलन वाले क्यों नहीं बोल रहे?
पंजाब में उस किसान को जिसको सजा का प्रावधान है कॉन्ट्रैक्ट से बाहर आने पर, और इस कानून ने उसको हटाया है अपने केंद्र के उसमें अगर अपनाते हैं, जुर्माना भी है उसके ऊपर, यहां जुर्माना भी नहीं है। तो ये आंदोलन वाले पहले मुखरता से उसका विरोध करके दिखाए ना। लेकिन ये राजनीतिक एजेंडा है, ये किसानों के हित में नहीं है, केवल मोदी जी और योगी जी के विरोध में उनका एक पॉलिटिकल एजेंडा है। जनता उसको समझ रही है, कोई समर्थन उनको मिलने वाला नहीं।
बातों का सिलसिला जारी रखेंगे, फिलहाल एक ब्रेक के लिए रुकते हैं। ब्रेक के बाद एक बार फिर राज्यसभा सांसद Naresh Bansal जी से बातों का सिलसिला जारी रखते हैं। आप ये बताइए, आपकी क्या भूमिका 2022 के चुनाव में होगी?
मेरी तो एक कार्यकर्ता की भूमिका है। कार्यकर्ता के रूप में जो भी काम पहले भी कभी भी जो भी काम मुझे सौंपा जाता है मैं उसको अच्छे ढंग से करने का प्रयास करता हूँ, अब भी करूँगा। और 2022 में हम सब जानते हैं हम पर संगठन भी मजबूत है, नेतृत्व भी सशक्त है। मोदी जी के नेतृत्व में देश भर में जितने काम हुए हैं और डबल इंजन की सरकार ने प्रदेश में जितना व्यापक विकास के काम किए हैं और जनता उसको देख रही है, और प्रत्येक व्यक्ति से व्यक्ति भी लाभार्थी हुए। मोदी जी की योजनाओं में गरीब से गरीब आदमी, गरीब का सम्मान हुआ है, महिलाओं का सम्मान हुआ है। उसमें मैं कितनी योजनाएं गिना सकता हूँ। बारह रुपए का दुर्घटना बीमा पहले किसी ने सोचा नहीं गरीब आदमी के लिए। महिलाओं के सम्मान की रक्षा, ग्यारह करोड़ शौचालय बनाए। उज्ज्वला गैस में महिलाओं के स्वास्थ्य की रक्षा की आठ करोड़ गैस के सिलेंडर दिए हैं, और केवल सिलेंडर मुफ्त नहीं दिए हैं, इस पेंडेमिक में सबको फ्री रिफिलिंग भी की है उनकी। तो इतना बड़ा काम कभी नहीं हुआ। जहां बिजली नहीं थी वहां बिजली पहुंचाने का काम हुआ। अट्ठारह हजार गांव में साढ़े तीन करोड़ परिवारों को बिजली मिली है। बयालीस करोड़ लोगों के जनधन के खाते खुले हैं, उनको लगा है कि वो बैंक में जा सकते हैं, उसके माध्यम से भी उनका इंश्योरेंस हुआ है। अटल बीमा योजना में लोगों ने का बीमा हुआ है। केवल एक रुपये रोज से भी कम में और जनधन का खाता खोल के गरीब आदमी को पांच लाख रुपए का बीमे की सिक्योरिटी, ये इससे पहले किसी सरकार ने नहीं दी। और पचपन करोड़ लोगों को, साढ़े दस करोड़ परिवारों को पांच लाख रुपए का कैशलेस इलाज, ये किसी ने नहीं सोचा। यानी पिछले सालों में तो झड़ी लग गई, हर महीने एक नई योजना गरीब कल्याण की, हर महीने ये नई योजना। पेंडेमिक के अंदर आत्मनिर्भर गरीब कल्याण अन्न योजना, आप देखते हैं पहली लहर में भी, दूसरी लहर में भी 80 करोड़ लोगों को मुफ्त भोजन दिया है। और जहां सरकार ने मुफ्त भोजन दिया है वहां पार्टी के कार्यकर्ताओं ने भी पूरे देश भर में 22 करोड़ लोगों को और उत्तराखंड में 25 लाख लोगों को भोजन प्रोवाइड कराने का काम किया है।
जनता ने भारतीय जनता पार्टी को 2017 में इतना बड़ा मैंडेट दिया। खुद गृह मंत्री यहाँ आए थे, कहा कि इस बार त्रिवेंद्र सरकार रहेगी पाँच साल, त्रिवेंद्र पूरे पाँच साल, लेकिन क्या हुआ, चार साल में ही हटा दिए गए।
देखिए, ये तो पार्टी का अपना एक फैसला होता है, क्योंकि आप सब जानते हैं कि विधायक का चुनाव पाँच साल का होता है और विधायक मिलकर वो पार्टी का नेतृत्व तो मुख्यमंत्री कौन बनेगा, मंत्री कौन बनेगा, ये तय करते हैं। समय समय पर अपनी पार्टी की नीति के अनुसार अदल बदल ये होती रहती है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन जो भी मुख्यमंत्री बना उसने पार्टी की जो वैचारिक नीतियां हैं उन्हीं को आगे लागू किया है, जो पुरानी सरकार के काम थे उन्हीं को आगे बढ़ाया है। तो इसमें ऐसा कहीं कुछ नहीं है। त्रिवेंद्र जी की सरकार ने बहुत अच्छा काम किया है, चार साढ़े चार साल उनका काम हुआ। पेंडेमिक में उन्होंने जिस प्रकार से काम किया है वो सराहनीय है। हमारे पास कुछ व्यवस्थाएं नहीं थी जिस समय लहर आई, उसके बाद सारी व्यवस्थाएं हुई, सब कुछ हुआ है, उसका वर्णन किया जा सकता है। लेकिन अदलना बदलना ये पार्टी की अपनी नीति का अंदर।
लेकिन एक मुख्यमंत्री बदलते, तीन मुख्यमंत्री बदल गए हैं प्रदेश में, तो जनता में एक मैसेज तो खराब गया है ना।
नहीं, मुख्यमंत्री तीन बने हैं लेकिन बदले दो ही बार गए, एक पहले वाले बदले, एक दूसरे बदले।
हम्म, लेकिन मैसेज मैसेज तो खराब है ना जनता में।
नहीं नहीं, मैसेज अच्छा है क्योंकि जनता काम देखती है। काम जब अच्छा हो रहा है तो जनता ये नहीं देखती कौन था कौन नहीं था। काम पुष्कर सिंह धामी जी बहुत अच्छा कर रहे हैं, इसलिए जनता को उसी कड़ी में कर रहे हैं जो त्रिवेंद्र जी ने काम किए उनको आगे बढ़ा रहे हैं।
तो पिछले
तो जनता को तो काम चाहिए। पुष्कर सिंह धामी उसको आगे ले जा रहे हैं, सब जानते हैं युवा मुख्यमंत्री है और जिस प्रकार का अपना पर्वतीय क्षेत्र है उसमें युवा कितना दौड़ सकता है, कितना कर सकता है, ये जनता उसका असेसमेंट करती है।
चुनावों में आपकी भूमिका को भी अहम बताया जा रहा है। जो रणनीतिकार हैं वो मानते हैं कि आपके अनुभव का लाभ लिया जाएगा चुनाव में, 2022 का जो रण होगा।
मैंने तो सब कार्यकर्ताओं के साथ मिलकर काम किया है, जो भूमिका फिर मिलेगी उसका निर्वहन करेंगे।
बड़ा राजनीति में उठापटक हो रही है उत्तराखंड की। जो सोल, जो आपके Congress से जो नेता आपकी पार्टी ज्वाइन की थी, अब विधायक भी हैं, मंत्री भी हैं, अभी लगातार उनका उमेश शर्मा काऊ है रायपुर वाले, जो रायपुर से विधायक हैं, उनका मंत्री के सामने ही झगड़ा हो जाता है। खुले मन से अगर झगड़ा हो रहा है, उसके बाद तीन मंत्री आपकी सरकार के आकर उन विधायक के पीछे खड़े हो जाते हैं और वो ये कहते हैं कि मान सम्मान की लड़ाई है, हटेंगे नहीं।
देखिए, एक तो जो लोग हमारे साथ पाँच वर्ष से हैं, विधायक भी हैं हमारे, मंत्री भी हैं, तो उनको Congress के हैं ये कहना बंद होना चाहिए।
वो हमारे साथ हैं, हमारी पार्टी के हैं, हमारे। लेकिन पार्टी के अंदर कोई बात होती है तो ये बात मैं जरूर कहूँगा कि वो सार्वजनिक रूप से नहीं होनी चाहिए। कोई किसी की शिकायत है तो हमारे यहाँ BJP में ही सबसे बड़ी ये सुविधा है। आज जो एकल दल हैं उनके प्रमुखों के पास मिलना पहुंचना उनकी पार्टी के नेताओं को, कार्यकर्ताओं को बहुत मुश्किल है, भले ही वो दल सिकुड़ गए। आपने देखा होगा हमने मुख्यमंत्री बदले, लेकिन तुरंत निर्णय होकर के बदल गए। दूसरी ओर Congress के अंदर नेता प्रतिपक्ष एक महीने तक नहीं बना पाए, दस विधायकों में भी चुन नहीं पाए कि कौन नेता प्रतिपक्ष बने, क्योंकि उनका और उनके केंद्र के नेताओं का में संवादहीनता रहती है, मिलने की सुविधा नहीं है। हमारी पार्टी में तो इतने फॉरम है, फॉरम पर व्यक्ति अपनी बात कह सकता है, उसकी सुनवाई होती है। जितनी सहजता से हमारे महामंत्री संगठन प्रदेश के हों या राष्ट्रीय हों, हमारे अध्यक्ष प्रदेश के हों या राष्ट्रीय हों, और हमारे अन्य नेता उपलब्ध होते हैं, मिल जाते हैं, अपनी बात आदमी उनको जाकर के कह लेता है, उतना किसी और अन्य दल में नहीं है। इसलिए थोड़ी बहुत कहीं कोई चर्चा होती है तो उसको सुलझा लिया जाता है।
देखिए, बीजे BJP अनुशासन के लिए जानी जाती है। रुड़की की घटना हो, देहरादून वाली घटना हो, और कई घटनाएं पिछले दिनों भी हुई हैं जिनमें अनुशासन तार तार हो रहा है, जिसको BJP कभी बर्दाश्त नहीं करती।
BJP, आपने दोनों बात कही है, BJP अनुशासन के लिए जानी जाती है तो सभी जानते हैं उसको कि BJP अनुशासन के लिए, लेकिन अनुशासन के लिए जाने जाने के बाद भी ये तो नहीं कहा जा सकता कि कभी भी कहीं अनुशासनहीनता नहीं होगी। जहां होती है उसका संज्ञान लेकर उस पर कार्रवाई होती है, उसका आ, उसको एड्रेस किया जाता है। ये हमारा इंटरनल मैकेनिज्म है, उसकी भी एक तारीफ है कि हमारे यहाँ अनुशासनहीनता चलती नहीं है, उसका समाधान हो जाता है। तो ऐसी कोई बात नहीं है कि अनुशासनहीनता कोई लंबे समय तक चले या कुछ हो,
हरक सिंह कह रहे हैं कि ये अपमान बर्दाश्त नहीं करते।
ये तो कोई भी नहीं करता, स्वाभिमान सबका रहना चाहिए।
किस तरह से देखते हैं, कहीं तोड़फोड़ का तो संभावनाएं नहीं है?
नहीं नहीं, कोई संभावना नहीं है, दूर दूर तक नहीं है। कभी कभी होता है कि व्यक्ति थोड़ा किसी घटना के कारण गुस्से में होता है तो कुछ भी बोल जाता है, बाद में उसको महसूस होता है कि मैंने क्या बोला।
अगर पार्टी में इस तरह की अनुशासनहीनता हो रही है तो उसे संभालने के लिए क्या करना चाहिए?
पार्टी का मैंने बताया ना, पूरा हर फॉर्म है, हर एक की बात सुनने का फॉर्म है, पार्टी का जांच का फॉर्म है, पार्टी में अनुशासन समिति है, निर्णय लेने की प्रक्रिया है, पार्टी में सब चीज है और उसी के अनुसार सब चीजें होती है। पहले भी बड़े बड़े निर्णय हुए हैं, जनता के सामने हुए हैं, सबके सामने हुए हैं। जब कोई आवश्यकता पड़ती है तो हो गए, लेकिन कुछ लोग चुनाव आ रहा है उस समय पर कुछ चीज़ों को इंस्टिगेट करने की भी कोशिश करते हैं। तो पार्टी का इंटरनल मैकेनिज्म है, जो पद्धति है, जो वो सब समस्याओं से निपटने में सक्षम है।
अब एक अभी हरीश रावत ने एक बयान दिया था कि तेजाब, इंक में तेजाब मिलाकर नेताओं पर हमला हो सकता है।
मैं कहता हूं अगर हरीश रावत जी के पास किसी प्रकार का ऐसा इनपुट है तो उनको बताना चाहिए, उसको पकड़ करके जेल के अंदर डाला जाएगा।
लेकिन ये केवल जनता में सेंसेशन फैलाने के लिए हरीश रावत जी का जिस प्रकार की जुमलेबाजी वो करते हैं, कोई ना कोई सनसनी छोड़ने की, वो, वो ध्यान बटाने के लिए करते रहते हैं।
क्या अगर अभी चुनाव जैसे होने वाले हैं तो आपको क्या लगता है BJP कितने बहुमत से सरकार बनाएगी?
मैंने बताया ना, BJP तीन चौथाई बहुमत लेकर के आएगी उत्तराखंड में अगर अभी चुनाव होते हैं। भाजपा सुसंगठित है, हमारा नेतृत्व, नेतृत्व का नीति, नियत और पार्टी का प्रतिबद्ध कार्यकर्ता और हमारे विकास के काम। आप देखें, कभी किसी ने कल्पना की 40 साल से डिमांड थी, आज कर्णप्रयाग में रेल लाइन पहुंचाने की ओर हम जा रहे हैं। आखिर पर्यटन बढ़ेगा, उत्तराखंड पर्यटन प्रदेश है, लाभ होगा कि नहीं होगा सबको? हमने स्टे होम की योजना ला करके दी है, ढाई हजार स्टे होम आज चल रहे हैं। जो लोग गांव छोड़ गए थे आज गांव में वापस आ रहे हैं स्टे होम के लिए। तो इस प्रकार से जो काम जनता के हित में हुए हैं उसको देखते हुए जनता हमारे साथ है, जनता का आशीर्वाद हमको है। निश्चित रूप से हम तीन चौथाई बहुमत लेकर के उत्तराखंड में सरकार बनाएंगे।
चुनाव किसके चेहरे पर होगा, धामी जी के या प्रधानमंत्री?
चुनाव भारतीय जनता पार्टी के चेहरे पर होगा, भारतीय जनता पार्टी की नीतियों पर होगा, भारतीय जनता पार्टी के संकल्प पत्र पर होगा।
ये थे राज्यसभा सांसद Naresh Bansal जी, जिन्होंने साफ कर दिया है कि तीन चौथाई बहुमत से उत्तराखंड में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने जा रही है। हालांकि वो ये इस बात को जरूर टाल गए हैं कि किसके चेहरे पर चुनाव होगा। उन्होंने साफ किया कि भारतीय जनता पार्टी की नीतियों पर 2022 का रण होने जा रहा है। खास मुलाकात में आज के लिए इतना ही। फिर किसी नए शख्स के साथ खास मुलाकात में होगी मुलाकात।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download the Jantantra TV app, available on Google Play and App Store. Download it now.